हलो दोस्तो मैं हूँ विकी कारलो और आप देखरें आपका अपना यूटुब चानल मा एडिटिंग टिप्स दोस्तो आज का अमरा टॉपिक है प्रीमियर प्रो के बारे में दोस्तो प्रीमियर प्रोपेशनल वीडियो एडिटिंग सौप्टेर है दोस्तो इसमें आज हम तो एक black color की पट्टी होती है जो नीचे से उपर की तरफ जाती है और उपर से नीचे की तरफ जाती है मैं यहाँ पर आपको play करके दिखाता हूँ मैंने एक sample बना के रखा है देखे जैसे ही गाना starting होता है तो कुछ इस तरह की पट्टी होती है जो नीचे से उपर की तरफ ज करते है ओपन करने के बाद कुछ इसतार का इंटरफेस आता है तो यहाँ पर हमें सबसे पहले वीडियो को एड करना है तो यहाँ पर देखिए इंपोर्ट मीडिया तू स्टार्ट लिखा यहाँ पर आपको डबल क्लिक करना है फिर यहाँ पर आपको वीडियो को एड करना है ठीक है वीडियो को add करने के बाद यहाँ पर वीडियो आ जाएगा वीडियो को drag and drop करके आपको timeline पर लाने के बाद यहाँ पर आपको effect को add करना है तो effect को add करने के लिए आपको क्या करना है यहाँ पर देखिए आपको search करना है बी ए आर यन तो यहाँ पर एक effect आ जाएगा burner doors करके तो इस वाले effect को आपको drag and drop करना है और आपके video में यहाँ पर add कर देना है तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जैसे हमने effect को add किया यहाँ पर effect आमारा आ चुका है मैं यहाँ पर थोड़ा से छोटा करता हूँ यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है burner doors करके तो यहाँ पर आपको क्या करना है इस video को select करना है जैसे आप video को select करेंगे यहाँ पर एक option आ जाएगा effect control वाला ठीक है तो चलिए मैं थोड़ा से effect को play करके दिखाता हूँ तो दोस्तो हमने effect को play किया तो यहाँ पर आप देख सकते है left side से right side से यह open और close हो रहा है ठीक है तो दोस्तो आप लोगों ने देखा कुछ left side से right side से इस तरह का effect प्ले हो रहा है तो गाने में इस तरह का effect नहीं रहता है left side से right side से top side से रहता है तो top side से करने के लिए हमें क्या करना है यहाँ पर देखे एक image है यहाँ पर देखे top side वाले option पर click करना है जैसे आप top side वाले option पर click करते है हमारा effect top side से opening होईगा यहाँ पर मैं आपको play करके दिखाता हूँ यहाँ पर देखे नीचे से उपर की तरफ जा रहा है ठीक है तो दोस्तो इसकी speed काफी ज्यादा है यहाँ पर आप देख सकते हैं फटाक से जा रहा है मैं आपको play करके दिखाता हूँ देखे तो इसको क्या करना है इसकी जो length है इ आपको play करके दिखाता हूँ तो यहाँ पर देखिए अब दोस्तों यहाँ पर अगर आप इसको एक border देना चाहते है तो border भी दे सकते हैं यहाँ पर देखिए border वाल option है यहाँ पर आपको है डबल क्लिक करना है यहाँ पर 10 कर देता हूँ ठीक है तो यहाँ पर मैंने 10 कर दिया है अब border का color भी आप चेंज कर सकते हैं तो यहाँ से मैं क्या करूँगा white color select करूँगा आप भी white color select कीजिए ठीक है तो कुछ इस तरह का border बन जाएगा यहाँ पर देखिए अब मैं आपको play करके दिखाता हूँ तो यह play करने के बाद कुछ इस तरह से उपर से नीचे की तरफ जाएगा नीचे से उपर की तरफ जाएगा यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह का effect आप लोगों ने काफी album song में या फिर वीडियो में cinematic open door effect का इस्तमाल कर सकते हैं तो दोस्तो यह दिए आपको हमारी वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तो हमारे चानल को like कीजिए, share कीजिए और subscribe कीजिए दोस्तो subscribe करने से हमरी आनेवली वीडियो की जनकरी आपको मिलती रहे